Hello Dosto, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक और टॉपिक के ऊपर जो कि इंटरव्यू में काफ़ी पूछा जाता है और आपसे भी पूछा जा सकता है, जो कि है merger of bank. अब इससे रिलेटेड कई सारे क्वेश्चन बन सकते हैं कि आप इसके फेवर में हो या नहीं हो। दूसरा ये पूछा जा सकता है इसके एडवांटेज क्या है और डिसएडवांटेज क्या है, मर्जर के बारे में क्या आपके क्या ओपिनियन है। तो इन सारे क्वेश्चन को ना सम अप करके हम थोड़ा सा ना एक्सप्लेन में समझ लेते हैं merger of bank को, ताकि किसी भी तरह के क्वेश्चन को आप ना वहां पे आंसर कर सको उन पॉइंट्स को यूज करके। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। ये मेरी छोटी सी इंट्रोडक्शन है, ये मेरा नाम है, मैं पीओ पोस्टेड था ओबीसी बैंक में, उससे पहले बैंक ऑफ बड़ौदा और हरियाणा ग्रामीण बैंक में पीओ सिलेक्टेड था और एमओडी में मैं प्रेजेंटली काम कर रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों मर्जर के बारे में सबसे पहले तो सोचते हैं कि ये मर्जर आखिर हो ही क्यों रहे हैं। हालांकि एडवांटेज और डिसएडवांटेज नेक्स्ट स्लाइड में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, बट एक ओवरऑल आइडिया लेने के लिए देखिए पब्लिक सेक्टर बैंक ना आपस में ही एक दूसरे के अगेंस्ट ना फाइट कर रहे हैं और उनको वहां से लाके और हो क्या रहा है, गवर्नमेंट को ना हर जगह पे अलग-अलग से इनके अंदर ना कैपिटल इन्फ्यूजन करना पड़ता है इन बैंकों के सर्वाइवल के लिए, सर्वाइवल के रिगार्डिंग। और साथ में जो रूल्स होते हैं इंटरनेशनल बैंकिंग के, जिसमें C R A R I think आपको पता होगा, याद है ना सी आर ए आर, इन सबको मेंटेन करने के लिए कैपिटल इन्फ्यूजन इनको करना पड़ता है। तो आर जो गवर्नमेंट क्या है ना वो इसको कंसोलिडेट करना चाह रही है सबसे पहले तो। दूसरा रिसोर्स यूटिलाइजेशन जो है वो एक बेटर तरीके से कर सकते हैं कि रिसोर्सेज का अच्छे से यूटिलाइजेशन करें। मैपिंग ऑफ आउटलेट, अब एक बात बताइए, जैसे मान लो एक सिटी है, सिटी ए, ठीक है, इसकी पॉपुलेशन है मान लीजिए ट्वेंटी थाउजेंड। अब ट्वेंटी थाउजेंड लोगों को सर्व करने के लिए वहाँ एक पीएनबी की भी ब्रांच है, वहीं पे आपकी मान लो ओबीसी की ब्रांच है, वहाँ पे मान लो यूबीआई की भी ब्रांच है। अल्टीमेटली इन तीनों ब्रांचेज को रन करने के लिए एक्सपेंडिचर तो गवर्नमेंट का ही चल रहा है, क्योंकि गवर्नमेंट इज द ओनर. 51% से ज़्यादा जो ओनरशिप है वो गवर्नमेंट के पास है। इसका मतलब क्या है कि वो कैपिटल गवर्नमेंट की ही इन्फ्यूज हो रही है। जबकि अगर मान लो इन तीनों को अगर कंसोलिडेट कर दिया जाए तो वहाँ पे एक बैंक की ब्रांच खोलनी पड़ेगी, और जो हर जगह इसके सामने भी एक गार्ड बैठा है, इसके सामने भी एक गार्ड बैठा है, इसके सामने भी एक गार्ड बैठा है। अब टोटल एक ब्रांच बना दी तो एक ही गार्ड की जरूरत पड़ी, मतलब रिसोर्सेज कम हो गए, फंक्शन वही सारे के सारे। इसी को बोला जाता है ना economy of scale. Economy of scale यही होती है कि जब आप उस चीज को बड़ा कर देते हो ना तो आपके रिसोर्सेज का ओवर यूटिलाइजेशन प्रॉपर होने लग जाता है। तो गवर्नमेंट की इंटेंट ये है, बट आपको इन चीज़ों के आंसर करने करते हुए ये चीज़ें जो कंसिडरेशन के पॉइंट है ना वो ये हैं कि जो इंटरव्यूअर है जो आपसे ये क्वेश्चन पूछ रहा है वो या तो मर्जर को लेके न्यूट्रल है, 90% चांस है वो न्यूट्रल मिलेगा मर्जर को लेके, या फिर वो बायस्ड भी हो सकता है। ज़्यादा चांसेस है कि वो पॉजिटिव मिलेगा रादर देन बीइंग नेगेटिव, क्योंकि being a rational person he knows the intent behind it, ठीक है। और majority of the chances are that the people who are sitting into the interview panel they are very rational. तो आप ये मान के चलो कि इंटरव्यूअर या तो न्यूट्रल है या फिर पॉजिटिवली बायस्ड है, अगर है तो। उसके बाद चलते हैं गवर्नमेंट। गवर्नमेंट का जो पॉइंट है वो तो फेवर में है ही, वो कर ही रही है। और रियलिटी क्या है, देखिए मोस्टली एडवांटेज ही है इस चीज़ के। क्यों? क्योंकि एक बड़ा बैंक बनेगा। आप अब आप एक बात मान के चलिए, जो इंडिया के अंदर 62% जो बिजनेस है ना, ये जो मार्केट शेयर है वो पब्लिक सेक्टर बैंक के पास है। उसके बावजूद हमारा सिर्फ एक बैंक है जो वर्ल्ड के जो बड़े बैंकों की लिस्ट आती है ना, उसमें पचासवें साठवें नंबर पे एक ही बैंक घूमता रहता है, वो है हमारा एसबीआई। जबकि हम fifth largest fourth largest economy की बात करते हैं, बैंक हमारा साठ में, मतलब पूरे सौ में से एक है, वो भी साठवें नंबर पे घूम रहा है। इसका मतलब क्या है, कुछ तो गलत हो रहा है ना यहाँ पे। तो रियलिटी तो यही है। अब आपका आंसर क्या है, बेसिकली ये चीज़ें तो थी एक अलग जो आपको इनके बारे में सोचना है, बट आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर होगा जी डिप्लोमेटिक। डिप्लोमेटिक कैसे होगा? वो न्यूट्रल होगा और वो मिक्स होगा, ठीक है। बट हमें दो चीज़ों से बहुत बचना है, एक तो नेगेटिव ऑफ गवर्नमेंट अवॉइड करो और नेगेटिव ऑफ बैंक अवॉइड करो, क्योंकि दोनों ही चीज़ें आपके खिलाफ चली जा सकती हैं। अब आ जाते हैं एक्चुअल में एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के लिए। देखिए, अगर एडवांटेज तो ये है कि जब आप मर्ज करोगे ना तो एक बड़ा और स्ट्रॉन्ग बैंक बनेगा। स्ट्रॉन्ग बैंक बनेगा, इसका मतलब है उसका मार्केट कैप जो है वो बड़ा हो जाएगा, ठीक है। छोटे छोटे दो दो तीन प्लेयर होने से अच्छा है ना कि एक बड़ा प्लेयर बने जिसके बेस पे कुछ खेला जा सके, कुछ एक अच्छी ड्राइव चलाई जा सके, तो बड़ा और स्ट्रॉन्ग बैंक बन जाएगा। दूसरा, बिजनेस जो है ना बैंक का वो इंक्रीज होगा, ठीक है। बिजनेस अगर इंक्रीज होगा तो that bank will be too big to fail, fail होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाएंगे। छोटे छोटे जितना छोटा प्लेयर होगा उसके हारने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। टू बिग टू फेल का मतलब ये होता है कि इतना बड़ा बन चुका है कि ये फेल नहीं हो सकता, तो इस चीज़ के चांसेस बढ़ गए हैं। ऑपरेशनल कॉस्ट, ये मैं थोड़ा सा डिफाइन कर ही चुका हूँ कि एक ही जगह पे मान लो तीन, अब पहले ब्रांच की बात की थी, अब एटीएम की बात कर लेते हैं। तीन एटीएम है और एक चौक है, ये मान लो कोई कोई भी एबीसी चौक है, ये वहाँ पे तीन एटीएम है, एक इस बैंक का, एक इस बैंक का, एक इस बैंक का, और तीनों ही bank by chance public sector bank है।
अब एक बात बताओ, अगर ये एक बैंक बन जाता है, ये तीनों बैंक एक बैंक बन जाते हैं, तो do you think there will be three ATMs, there will be three AC, there will be three guards, there will be three operational cost involve? ना, तो ऑपरेशनल कॉस्ट आपकी काफी कम होगी और काम वो हो ही रहा है। एक ब्रांच भी कैश ही डिसबर्स कर रही है, दूसरी भी कैश ही डिसबर्स कर रही है, तीसरी भी कैश ही डिसबर्स कर रही है, काम तो वही हो रहा है ना। तो ऑपरेशनल कॉस्ट आपकी काफी कम होगी। एनपीए मैनेजमेंट, अभी होता क्या है, मान लो गवर्नमेंट कोई डायरेक्शन देती है, मान लो एक बैंक अच्छे से फॉलो कर रहा है, आप उसको बोलते हो कि जी ए बैंक को बोलते हो कि जी बी को देखो वो बहुत अच्छे से काम कर रहा है, बी को बोलते हो जी सी को देखो वो अच्छे से काम कर रहा है। मतलब कि ऊपर से जब डिसीजन मेकिंग होती है तो एक बैंक उसको अलग चीज तरीके से एनालाइज करता है, अलग तरीके से इंप्लीमेंट करता है, दूसरा अलग तरीके से। अब गवर्नमेंट के लिए ना ऐसे हो जाता है कि आठ दस बंदे बैठाने पड़ते हैं उसको समझाने के लिए कि भाई ये कर, ये कर, ये कर और ये मत कर। अब अगर मान लो वो जो नंबर है एक पूरे टेबल के ऊपर वो बैठा सकते हो आप उनको। अभी तक मान लो पहले बाईस बैंक थे, बाईस से फिर कम हुए, फिर कम हुए, फिर कम हुए, अब मान लो चार बंदे बच जाते हैं, तो चार बंदों को बीच के बीच में पॉलिसी इंप्लीमेंट करवाना आसान है। आप डेली मतलब उनको कॉल कर सकते हो, मतलब एक वैसे जेनरिक सेंस कह रहा हूं मैं, ऐसा नहीं कि सरकार कोई कॉल करने वाली है, मतलब चार बंदों को ऑपरेट करना आसान है रादर देन कि चौबीस को बैठा के समझाओ। चौबीस में से मतलब आधे भी अगर काम नहीं किया तो आपका फिफ्टी परसेंट बिजनेस खराब हो गया। तो एनपीए मैनेजमेंट जो है ना वो काफी अच्छी हो सकती है। डिसीजन मेकिंग और इम्प्लीमेंटेशन ये बहुत फास्ट हो जाएगी जितनी जो है नंबर कम होएंगे, जितनी नंबर ज्यादा होंगी। एक क्लास के अंदर मान लो अगर एक टीचर को एक तो दो सौ बच्चों को मैनेज करना हो, आराम से बैठाना हो, डिसिप्लिन में रखना हो, और एक मान लो बीस बच्चे बैठे हैं उनको डिसिप्लिन में रखना हो, बहुत फर्क है। तो उसी तरह से ये जो मर्जर है ना ये इस तरह से एडवांटेजेस है। और भी बहुत सारे आप गूगल करोगे ना आपको कम से कम मान लो सात आठ अच्छे पॉइंट मिल जाएंगे। ये मैंने मेन मेन पॉइंट आपको बता दिए हैं। अब इनकी डिसएडवांटेज की बात कर लेते हैं। अब जा अच्छा ये मैं क्यों बता रहा हूँ आपको, इनमें से ना कोई भी पॉइंट आपको किसी भी तरह से यूज करना चाह सकते हो। जैसे आप अगर मान लो आपको पॉजिटिव बताने पड़े तो ये बता दो, नेगेटिव बताने पड़े तो नीचे वाले बता दो, आपका ओपिनियन क्या है अपने ओपिनियन में ये पॉइंट यूज कर लो। हो सकता है वो डायरेक्टली पूछे कि ऐसा कहा जाता है, इसकी आपके पास क्या एक्सप्लेनेशन है, तो इस तरह यूज कर लो इन पॉइंट को। तो ये इंफॉर्मेशन है जिसको आप किसी भी तरह से मोल्ड कर पाओगे अपने आंसर को फॉर्म करने के लिए। अब हम डिसएडवांटेजेस बात कर लेते हैं। भाई हो सकता है शॉर्ट रन में डिसएडवांटेजेस हो। शॉर्ट रन में डिसएडवांटेजेस क्या होंगे कि पूरे का पूरा ना गवर्नमेंट का सिस्टम हिल गया है, इनिशियली हिकअप्स बहुत हो गए हैं, ट्रांजिशन इश्यूज हो गए हैं, जो टीथिंग प्रॉब्लम होती है ना ट्रांजिशन में वो फेस कर रहे हैं, बिजनेस हैम्पर हो रहा है, बिजनेस को एक लाइन पे लाने की जरूरत है, सारे लोन्स को इस तरह करना पड़ेगा, अब ये उसका बैंक है, ये उसका बैंक है, वो लोन टेक ओवर होंगे, काफ़ी चीज़ें ऐसी होंगी जिनमें इनिशियली आपको नुकसान होगा, बट लॉन्ग रन में ये आपके लिए प्रॉफिटेबल है।
क्योंकि एक वो कहावत है ना कि united we stand and divided we fall. तो जितना हम बटे हुए होंगे ना उतना हम मतलब वीक होंगे, और जितना यूनाइट होंगे, जितना कंसोलिडेट करेंगे अपनी पावर को, उतना हम स्ट्रांगली खड़े होंगे। उसके बाद डिसएडवांटेज ट्रांजिशन इशू मैं बोल ही चुका हूँ। हाँ, एम्प्लॉयमेंट के ऊपर एक बार इनिशियली फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट की जैसे मैंने बात करी एडवांटेज भी तो यही था बैंक के लिए, बट एम्प्लॉयमेंट भी एक शॉर्ट टर्म में डिक्रीज होगा। मान लो एक बैंक कंसोलिडेट हो जाता है, बड़ा बैंक बनता है, बड़ी टीम्स बनती है, अच्छे से लोन लेके आते हैं, अच्छे से डिपॉजिट लेके आते हैं, बैंक का बिजनेस बड़ा होगा, बिजनेस बड़ा होगा तो और लोगों की जरूरत पड़ेगी, तो लॉन्ग रन में एम्प्लॉयमेंट भी बहुत ज़्यादा हैम्पर नहीं होगी, बट ग्रोथ आएगी उसके साथ। तो जब आप डिसएडवांटेज भी बताओगे ना तब भी इसमें ये बोलोगे कि ये ट्रांजिशनल है ये इश्यूज, बट डिसएडवांटेज है। एक्वायरिंग बैंक, अगर मान लो एक जो बैंक एक्वायर कर रहा है, जैसे ओबीसी का मर्जर पीएनबी में हुआ, ओबीसी छोटा बैंक है, पीएनबी बड़ा बैंक है, मान लो ओबीसी के अंदर काफी सारे खराब लोन्स हैं, छोटा बैंक है, छोटे छोटे इश्यूज हैं, उसका बर्डन ना बड़े बैंक के ऊपर आके गिर गया, जबकि उसका काम नहीं था, ये उसके लिए डिसएडवांटेज हो गया। अगेन फिर लॉन्ग रन के लिए ये भी नुकसान नहीं है, क्योंकि वो जो बैड एसेट्स थे उसको अगर वो बड़े बैंक में जाने के बाद कुछ टाइम का एक ट्रांजिशन फेस करने के बाद अगर वो बेटर हो जाता है तो, तो ये एडवांटेज हुआ ना, डिसएडवांटेज नहीं हुआ। अच्छा, दूसरा ना ये थोड़ा सा एक पॉइंट है, आंध्रा बैंक है जैसे, तो आंध्रा के लोग उसके साथ कनेक्ट फील करते हैं, तो जो एक इमोशनल कनेक्ट है ना रीजनल बैंक के साथ, पंजाब एंड सिंध बैंक है पीएसबी, तो वहां के लोग उसके साथ कनेक्ट फील करते थे, बट अगर, अगर अब ये कंसोलिडेट होता है तो उसके बाद लोगों को थोड़ा सा एक बार ये लगेगा, बट ओवर द टाइम ये कोई बहुत बड़ी डील तो नहीं है ना, इमोशनल कनेक्ट के ऊपर आप बिजनेस नहीं कर सकते। तो ये थी दोस्तों इसके बारे में वीडियो, ये सारी वीडियोस मैं डाल चुका हूँ, सारी देख लीजिए, आपके काम की हैं। वीडियो को लाइक कर दिया करो, और अगर कोई भी वीडियो आप अगर चाहते हो कि मैं बनाऊं तो कमेंट सेक्शन में उसको लिख दीजिए, और बाकी लोगों की अगर सेम दिक्कत है तो कमेंट करने के बजाय उसको लाइक कर दो उसी कमेंट को, मैं समझ जाऊंगा कि these many number of people are willing to have this video on this channel, ठीक है। और good luck for your examination, for your interview basically. आपने पूरे साल मेहनत करी है तो यहाँ आके बिल्कुल ड्राई रन में मत जाओ, मेहनत करो, निकल जाएगा आपका, ठीक है। और thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।